Hello everyone, welcome back to our channel. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आज है थर्सडे और थर्सडे वाली जो पूजा होती है वो मैंने कर ली है और ये ऑफिस चले गए हैं, बच्चे स्कूल गए हैं। अभी उन बच्चों का ना समर वेकेशन का छुट्टी नहीं हुआ है, तो यहाँ पे मैंने चाय भी पी ली है और अभी मैं सबसे पहले करूँगी कपड़े आयरन। और यहाँ पे ना गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, वॉइस डालने के लिए, साथ में वॉइस डालने के लिए फ़ैन बंद करना पड़ता है, तो गर्मी काफ़ी ज़्यादा लग रही है। और यहाँ पे ना मैंने कपड़े निकाले हैं, इनके आयरन करनी है मुझे सारे को। तो यहाँ पे लाइट भी काफ़ी डिस्टर्ब है, आ रही है जा रही है, तो अभी लाइट आई हुई है तो मैं सबसे पहले कपड़े आयरन कर लेती हूँ क्योंकि ये भी बहुत ही ज़रूरी काम है मेरा। तो फिर वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो में बने रहिए।
और यहाँ पे फिर से मैं लग गई थी अपने काम में, क्योंकि आज है थर्सडे और थर्सडे को तो दोपहर में मैं लंच नहीं बनाती हूँ, इस वजह से मैं ये काम कर लेती हूँ। और ये मैं वीक में एक ही बार करती हूँ और थर्सडे वाले दिन पे ही करती हूँ, क्योंकि उसी दिन मुझे अच्छे से टाइम मिल पाता है। तो यहाँ पे मैं ये कर रही थी और लाइट काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अभी डिस्टर्ब रह रही है, इस वजह से जो मैंने इनके पैंट्स है ना वो कर लिए थे थर्सडे को। और फिर मैंने अगला जो है वो वीडियो में मैंने डाला है, उसको मैंने किया था फ्राइडे को, क्योंकि फ्राइडे नाइट से ही लाइट अच्छे से आ गई थी और थी, फिर भी मतलब आ जा रही थी, लाइट का इशू है। और यहाँ पे ना थर्सडे वाले दिन में कुछ मेहमान आ गए थे घर में, तो फिर मैंने और वीडियो कंटिन्यू नहीं कर पाया, क्योंकि ना सबको कैमरा में आना अच्छा नहीं लगता है, इसीलिए मैंने शूट नहीं किया, क्योंकि चलो अगर किसी को इच्छा नहीं है तो फिर ज़बरदस्ती क्यों करना, इस वजह से मैंने नहीं किया था। और ये है वीडियो फ्राइडे वाली सुबह, बच्चे स्कूल जा चुके हैं, ये भी ऑफिस के लिए निकल चुके हैं, इनको ऑफिस में कुछ काम था तो ये जल्दी ही आज चले गए हैं। तो यहाँ पे मैं कर रही हूँ अपनी जो हमारी रोज़ की डस्टिंग क्लीनिंग होती है वही मैं कर रही हूँ। यहाँ पे बच्चे कपड़े इधर उधर रख देते हैं तो वो मैं सारा मैनेज कर रही थी। और फिर मैं किचन में आ गई थी क्योंकि मुझे पीनी थी चाय, तो मैं सोच रही थी चाय बनाऊँ, फिर मुझे कॉफ़ी पे नज़र चला गया तो मैं सोची कि चलो कॉफ़ी बना लेती हूँ।
तो यहाँ पे ना मैं देखिए यहाँ पे ले रही हूँ काइपो का गैनोडर्मा कॉफ़ी। ये प्रीमिक्स है, इसमें सारा कुछ मिला हुआ है, बस कप में डालो, दूध डालो और फटाफट से बना लो। तो मैं वही बना रही हूँ। मैं ये एक चम्मच के करीब डालूंगी, एक कप एक कप कॉफ़ी के लिए एक चम्मच मैं डाल रही हूँ। और इसमें सारा इंग्रेडिएंट मिला हुआ है, आपको अलग से इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है।
तो आप इसे ना कॉफ़ी अगर पीने के शौकीन हैं तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। बस दूध उबालो और डालो, फटाफट से बना लो, ये कॉफ़ी बहुत ही झटपट बनकर तैयार।
तो यहाँ पे ना आज मैं कॉफ़ी ले रही थी और ये काइपो का गैनोडर्मा कॉफ़ी था, प्रीमिक्स था, इसमें सारा कुछ मिला हुआ है। तो मैंने ना इसे दूध डालकर बनाया है, आप चाहो तो इसे पानी डालकर भी बना सकते हो, उस पर भी ये टेस्टी लगता है। और इसमें ना एक ख़ास बात है कि आप इसे ना कहीं भी अगर ट्रेवल में भी जाते हो तो ये पाउचेज में है, आप इसे ले लो, कहीं भी आप फटाफट से पानी गर्म करो और कॉफ़ी बना लो, ये झटपट से बन जाती है।
और हमारे यहाँ पे लाइट कट चुकी थी और सारा दिन लाइट नहीं आया था, इसीलिए ना ये कपड़ा मेरा पेंडिंग रह गया है और आज मैं इसे कंप्लीट करूँगी। बट देखिए लाइट आता है तभी, अभी लाइट का पता नहीं क्यों इतना इशू चल रहा है और अभी भी लाइट हमारे यहाँ पे कटी हुई है। तो अभी फ़िलहाल तो मैं इसे रखती हूँ और अपने जो सारे काम है वो निपटाने के बाद फिर मैं आपसे मिलती हूँ।
और ये था फ्राइडे वाला दिन जिसमें मैंने आधा कपड़ा थर्सडे को आयरन किया था और आधा बाकी रह गया था, तो उसी को मैं यहाँ पे सारा कर ले रही हूँ क्योंकि लाइट उस दिन सारा दिन ही नहीं आया था। काम काफ़ी पेंडिंग पड़ जाता है तो फिर अच्छा भी नहीं लगता है और टाइम भी डिस्टर्ब होता है मैनेज करने में भी। तो यहाँ पे मैं ये करने के बाद सारे को मैं इस तरह से सेट्स में लगा के रख दूँगी ताकि इनको निकालने में भी दिक्कत नहीं हो, खोजने में भी दिक्कत नहीं हो। और ये ना मेरी डेली रूटीन का भी एक बहुत ही अहम सा पार्ट्स है क्योंकि इसके बिना मतलब नहीं चल सकता है काम, तो ये भी काम मेरे लिए बहुत ही ज़रूरी है।
तो अभी ना मैंने सारा कपड़ा आयरन कर लिया है और कल से मैं इस काम पे लगी थी और आज मैंने उसे अंजाम दे पाया है। और लाइट बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे भी डिस्टर्ब रह रही है, इस वजह से मुझे कल से आज तक लग गया। कल तो सारा दिन लाइट ही नहीं था और गर्मी भी बहुत ज़्यादा थी और आज भी गर्मी बहुत ही ज़्यादा है, धूप बहुत ही कड़क है। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी धूप है। और अब मैं जा रही हूँ किचन में खाना बनाने के लिए दोपहर का लंच। तो लंच में ना आज मैं बहुत ही सिंपल सा और हल्का सा खाना बनाऊंगी, दाल भात चोखा, क्योंकि तीनों टाइम अगर आप हेवी खाना लो ना तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और गर्मी इतना ज़्यादा है कि ज़्यादा देर ना किचन में खड़ा रहने का मन करता है और ना ही बहुत ज़्यादा कुकिंग करने का मन करता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कुकिंग करोगे तो टाइम भी उतना ही लगेगा, गर्मी भी उतना ही लगने वाली है।
तो यहाँ पे मैं आपको डायरेक्टली मिल रही हूँ डिनर के टाइम पे और मैं किचन में आ गई थी डिनर बनाने के लिए।
इस वजह से चलिए फटाफट से मैं चलती हूँ।
तो यहाँ पे ना बच्चे डिमांड कर रहे थे दो तीन दिन से कि मैं बिरयानी खाऊंगी मम्मा बिरयानी, तो फिर मैं वही बना रही थी। और यहाँ पे ना मैंने कढ़ाई में डाला है पानी, सारे साबुत मसाले डाले, खड़े मसाले डाले हैं और नमक डाला है साथ में। और यहाँ पे जो चावल है ना उससे हमें उबालना है। यहाँ पे 80% तक चावल को कुक कर लेना है। तो मैंने चावल को ना 15 से 20 मिनट पहले सोख होने के लिए रख दिया था। और यहाँ पे जिधर इधर चावल उबल रही है तो दूसरे में मैं कर रही हूँ थोड़े से आलू फ्राई, क्योंकि आज बिरयानी में मैं आलू का भी इस्तेमाल करने वाली हूँ। और इस तरह से आप एक बार बिरयानी बनाकर ज़रूर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में।
और यहाँ पे आलू को मैं ढक ढक कर नमक डालकर अच्छे से सुनहरा होने तक फ्राई कर रही थी। तो आलू को भी हमें ना यहाँ पे 80 परसेंट तक कुक कर लेना है। तो वही मैं यहाँ पे कर रही थी। तो देखिए आलू फ्राई हो गया है और मैं उसी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालकर और यहाँ पे मैं क्या करूँगी, पनीर को फ्राई करूँगी। तो मैंने ना पनीर को इस तरह से बड़े बड़े क्यूब्स में कट किया है। पहले इसे मैं दोनों तरफ़ से फ्राई कर लूँगी, उसके बाद फिर मैं इसकी कटिंग कर दूँगी। तो उस तरह से भी पनीर अंदर से सॉफ्ट रहता है और ऊपर से अच्छा सा इसमें गोल्डन सा लेयर आ जाएगा तो काफ़ी अच्छा रहता है। यहाँ पे चावल हमारा रेडी हो गया था, तो चलिए इसे हम छान लेते हैं। और यहाँ पे पनीर भी रेडी हो चुका है। तो इस तरह से मैंने पलट के दोनों तरफ़ से पनीर को अच्छे से सुनहरा होने तक फ्राई कर लिया है। और चलिए अब हम इसे फटाफट से निकाल लेते हैं। और इस तरफ़ मैंने गैस पर फिर से रख दिया है पेन, जिसमें हम फाइनल प्रोसेस करने वाले हैं बिरयानी के लिए। ऑयल डाला है दो से तीन चम्मच के करीब और इसमें डालेंगे जीरा। तो मैं ना उस वाले कढ़ाई में भी थोड़ा सा ऑयल डालकर प्याज डाल रही हूँ ब्राउन बनाने के लिए, क्योंकि बिरयानी में ऊपर में गार्निशिंग के लिए ब्राउन प्याज चाहिए। तो मैं बगल वाले कढ़ाई पे ब्राउन प्याज फ्राई कर लूँगी और इधर वाले पैन में मैं बिरयानी का प्रोसेस सारा स्टार्ट कर दूँगी करने का। तो यहाँ पे मैंने पैन में ऑयल डाला है, जीरा डाला है, थोड़ा सा इसे हम क्रैकल हो जाने देते हैं। उसके बाद इसमें डालना है ऑनियन। तो ऑनियन को मैंने लंबे स्लाइसेस में ही कट किया है और यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ का ऑनियन डाला है। चलिए इसे हम सुनहरा होने तक अच्छे से फ्राई कर लेते हैं, इसे मिक्स कर देंगे। और उधर मैं मिक्स करते हुए और बार बार इसे मैं चला ले रही थी ताकि ये जले नहीं। और यहाँ पे प्याज जब तक भून रहा है ना तब तक क्या करना है, यहाँ पे एक कटोरी में मैंने लिया है वन फोर्थ कप के करीब दही, नमक, हल्दी, धनिया, जीरा powder, biryani masala, Kashmiri red chilli powder डालकर इसे अच्छे से हम फेंट लेंगे। और जो हमने आलू और पनीर को फ्राई करके रखा है ना, उसे हमें इसमें डाल देना है। तो हम यहाँ पे कर रहे हैं पनीर और आलू को मैरिनेट। तो यहाँ पे यहाँ पे मैंने सारा डाल दिया है और पनीर को मैंने कट कर लिया था। तो सारा डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए आप उसे मैरिनेट कीजिएगा। और यहाँ पे देखिए प्याज भी हमारा सुनहरा हो चुका है। मैंने डाला था अदरक लहसुन का पेस्ट और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कैप्सिकम। तो आप यहाँ पे ना अपने मनपसंद के, बच्चों के मनपसंद की काफ़ी सारी सब्ज़ियाँ ऐड कर सकते हो जो बच्चे खाना पसंद करते हैं। और यहाँ पे शिमला मिर्च डालकर फ्राई करने के बाद मैं डाल दे रही हूँ यहाँ पे जो हमने मैरिनेशन करके मसाला तैयार किया था ना, वो सारा ही सारा यहाँ पे डाल देना है। अच्छे से मिक्स करना है और फ्राई करना है। तो यहाँ पे ना गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रहना चाहिए, मतलब जले भी नहीं और बहुत ज़्यादा कम भी नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर इसे इस तरह से मिला दे रही हूँ।
और यहाँ पे देखिए मसाला हमारा रेडी हो चुका है, ऑयल साइड से सेपरेट होने लगा है। तब क्या करना है, अब इसमें लगा देनी है चावलों की लेयरिंग। तो मैं ना यहाँ पे एक ही लेयर लगा रही हूँ। अगर आप दो लेयर में अरेंज करना चाहते हैं तो आप इससे थोड़ा सा बड़ी कढ़ाई लें, उसमें आप थोड़ा सा जो मसाला तैयार करके रखा उसे निकालें, उसके बाद उसे फर्स्ट लेयर लगाने के बाद उसके ऊपर फिर से मसाला रखें और सेकेंड लेयर रेडी कर दें। तो चलिए मैंने यहाँ पे चावलों की लेयरिंग कर दी है और अब आ गया है ब्राउन अनियन की बारी। तो यहाँ पे मैं इसे ब्राउन अनियन भी इस तरह से स्प्रिंकल कर दे रही हूँ। थोड़ा सा मैंने डाला है पुदीना का पत्ता, धनिया पत्ता मेरे पास अवेलेबल नहीं था, अगर आपके पास है तो आप ज़रूर डालिएगा। थोड़ा सा मैं यहाँ पे डाल रही हूँ बिरयानी मसाला और साथ में यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो से मतलब तीन से चार चम्मच के करीब दूध, जिससे बिरयानी का टेस्ट और भी ज़्यादा फ्लेवरफुल होगा और भी ज़्यादा इन्हेंस होगा। बिरयानी खाने में हमारी और भी ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है। और साथ में मैं डाल रही हूँ एक चम्मच मैंने लिया है कश्मीरी रेड चिली पाउडर, पानी डालकर उसे घोल लिया है और इस तरह से चारों तरफ से इसे अच्छे से डाल देंगे अच्छे कलर के लिए। और लास्ट में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक से मतलब दो से ढाई चम्मच के करीब घी। और घी डालने में आप बिल्कुल भी कंजूसी नहीं कीजिएगा, वरना मतलब बिरयानी ख़राब हो जाएगा, टेस्ट उतना अच्छा नहीं आ पाएगा। तो घी आप घी आप ज़रूर से ऐड कीजिएगा। और यहाँ पे देखिए ये बिरयानी हमारा रेडी हो गया है। इसे मैंने पंद्रह से बीस मिनट के लिए बिल्कुल मीडियम टू मीडियम फ्लेम पर इसे हमें कुक करना है। तो मेरा हैवी बॉटम का ये वाला पेन था, इसीलिए मैंने धीमी आंच पे किया है। अगर आपके पास हैवी बॉटम का पेन नहीं है तो आप क्या करें, नीचे कोई पुरानी सी तवा रख दें और उसके ऊपर कढ़ाई जो भी जिसमें आप बनाना चाहते हैं उस बर्तन को रख दें और अच्छे से कवर करने के बाद उसे पका लें। तो चलिए मैं फटाफट से इन लोगों को सर्व कर दे रही हूँ, क्योंकि इनको मैंने फ़ोन किया तो ये भी ऑफिस में है, थोड़ा सा देर होगा। तो बच्चों को यहाँ पे ना भूख लग चुकी थी, तो मैं उनके लिए प्लेट लगा दे रही थी।
चलिए आप भी डिनर कर लीजिए हमारे साथ साथ।
और यहाँ पे बच्चों को डिनर दे देने के बाद थोड़ा सा मैं और भी कुछ बना दे रही हूँ इनके लिए, क्योंकि बिरयानी वगैरह ना इनको उतना पसंद नहीं है, उतना चॉइस करके ये नहीं खाते हैं, हल्का फुल्का खा लेते हैं। बट अगर बोलो कि ये खा के और रह जाए तो फिर वो नहीं होता है इनसे। तो मैं उनके लिए थोड़े से ये बैगन की भजिया फ्राई कर दे रही हूँ और फिर मैं थोड़ा सा यहाँ पे करेला फ्राई कर दूँगी, तो इनका भी डिनर रेडी हो जाएगा। और गर्मी बहुत ही ज़्यादा थी, किचन में मैं बहुत परेशान हो रही थी, इसीलिए मैं आपको अपना चेहरा भी नहीं दिखा रही हूँ, क्योंकि ना पसीना से पूरा मैं लथपथ थी यहाँ पे।
और चलिए यहाँ पे बैंगन फ्राई हो गया है और अब मैं करेला छोंक दी हूँ, इसे भी कर लेते हैं और फिर मैं फटाफट से किचन की क्लीनिंग भी कर लूँगी, क्योंकि ये भी काम कर लेना बहुत ही ज़रूरी होता है। करेला मैंने डाल दिया है, हल्दी, नमक, धनिया, मिर्ची जो भी रेगुलर मसाले हैं वही हमें यहाँ पे डालना है और अच्छे से मैं सुनहरा होने तक इसे फ्राई कर लूँगी। तो हमारे साथ साथ इनका भी डिनर बनकर रेडी हो गया है और फटाफट से मैं किचन के सारे काम निपटा लूँगी ताकि नेक्स्ट मॉर्निंग मुझे ज़रा सी भी दिक्कत नहीं हो। और यहाँ पे देखिए बिरयानी पक गया है, वो मैं आपको बता रही थी कि यहाँ पे देखिए बिरयानी पक गया है। और अब लास्ट में मैं रख रही हूँ आलू उबलने के लिए। अगर ये बोलेंगे तो मैं इसका चोखा लगा दूँगी और अगर नहीं बोलेंगे तो फिर मैं ऐसे ही रख दूँगी इसे फ्रिज में, कोई किसी भी चीज़ में ये काम आ जाएगा। और चलिए डिनर हो गया हमारा और अब फटाफट से मैं आ गई थी किचन में, क्योंकि किचन के सारे काम मुझे निपटाने थे नेक्स्ट मॉर्निंग की हेल्प के लिए। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, रेसिपीज़ कैसी लगी ये भी कमेंट कीजिएगा। साथ में चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye and take care.